नमस्कार दोस्तों मैं रभी आप सबी का स्वागत करता हूँ आज हम जानेंगे कि मा काली की पूजा कैसे करें कि मा की करीपा आपके उपर बन जाए मा की चक्तियां कैसे आप जागरित कर सकते हैं यह है बहुत ही अच्छा वीडियो होने वाला है इसलिए इस वीडियो को पूजा करते हैं और कुछ समय बाद पूजा करना बंद कर देते हैं तो ऐसे में हमारे जीवन में समझ्चाइं पैदा हो सकते हैं या तो आप लोग पूजा करना शुरू ही ना करें अगर आप पूजा करना शुरू कर देते हैं तो उस पूजा को पूरा जरूर किजिए सा प्रिवार्तों साद्रक के मन में होता है कि वह है माकाली की पूजा करना चाहता है एक होता है कि साद्रकों के घरों में पहले से ही माकाली की कोई पूजा चली आ रही है तो दो तरीकों से आप लोग माकाली की पूजा करना शुरू करते हो मान लीजिए कि अगर आप अपनी ही इच्छा अनुसारमा कली की पूजा शुरू करना चाहते हैं तो आप लोगों को सबसे पहले गुरू की अवशकता बढ़ती है क्योंकि आप लोगों को पता ही नहीं होता जब कुछ किसी भी विधी के बारे में या फिर किसी भोग के बारे में या फिर किसी भी परकाल से आप को नहीं पता है कि माकाली की पुजा कैसे की जाती है तो आपको पहले शीखना होगा आप लोग भगती सुमें भगते अपने घर में कर सकते हैं लेकिन काफी साध्रक तामसिक भूग कुद ही देना शुरू कर देते हैं बिना गुरु अनुमती चे और बिना गुरु से ही और इन बातों का आप ध्यान नहीं रखते हैं और तामसिख भोग देना शुरू कर देते हैं कि मैं माकाली को जल्दी जागरिट कर सकता हूँ तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि तामसिख भोग से माजल प्रसन होंगी और साथ विक से नहीं होंगी मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि अगर आपने खुद ही पूजा करना शुरू किया है चलो आपके मन में एक भावा जाता है कि मुझे मा काली की पूजा करना है मैं अपने घर में मा काली की पूजा करना चाहता हूँ ओखे में आप लोगों को गुरूब बनाना बड़ा ही अनिवारिये होगा क्योंकि वहीं आप लोगों को सखाता है वहीं आपको बदाइगा कि आपको और दिए से के पास रहना होगा जो आपको गाइड करता रहे समय समय पर कि आप लोग खोद ही पूजा करना शुरू करते हो फिर कुछ सालों बाद फूल समय तो आपकी लिए एक्षा रहता है क्योंकि आपका विश्वास पूजा के लिए जागृत होता है लेकिन कुछ समय बाद आपके मन में जैसी विश्वास कम हो जाएगा क्योंकि आपको ऐसा हुआ कि मेरे साथ कुछ हुआ नहीं मेरे साथ कोई अनभव नहीं हो रहा है मेरे साथ यह बुरा हो रहा है मेरे साथ वह हो गया है तो ऐसे में आपके साथ ऐसा होता है तो आप पूजा करना बंद कर देते हो या फिर किसी और ने देवी देवता की पूजा करना शुरू कर देते हो तो यहीं से आप लोगों का भटकने का जो समय हो शुरू हो जाता है तो इसलिए गुरू बनाना निवारिया है चाहे आपके साथ आच्छा हो य आपके दादा जी पहले से ही मा काले की पूजा करते थे तो आप लोग उस तिति में खुद पूजा करना शुरू कर सकते हैं क्योंकि आपको पता है कि आपके घर में पहले से ही मा के नाम से क्या वोग दिया जाता है किस परकार से मा की पूजा होती है किस परकार मा की जोती ज पूझा चले आ रही है तो ऐसे में आप लोगों को यह पता होना चाहिए और पता भी होता है ज्यादा तर देखा गया है कि सभी को पता हूँ कि हमारे गर्मे की सक्ति की पूझा हो रही है और यह पूझा कैसे की जाते हैं तो आपके घर में पहले से ही पूजा शुरू होती है तो वही पूजा आप लोगों को देनी अनिवारिया है वही भोग आप लोगों को देना अनिवारिया है ठीक है इस बात का आप लोगों को विश्य ध्यान रखना है अगर आपके गर में मा का साथ भी भोग दिया जाता है तो ताम सिख भूग आप लोगों को बिलकुल भूल कर भी नहीं देना है इस बात को हमेशए याद रखना अब बात आती है कि हमें गुरू बनाना चाहिए या नहीं क्योंकि अगर हमारे घर में पहले से ही पूझा हो रही है तो क्या हमें गुरू बनाने की जरूरत है तो जी बिल्कुल आपको भी गुरू बनाने के अशकता है क्योंकि जितना आपने देखा हुआ है यानि कि आपके जो पिता जी पुजा करते थे वो आपने देखा हुआ है आपके दादा जी पुजा करते थे वो भी आपने देखा हुआ है लेकिन उसे आगे बढ़ने के लिए आपको गुरू बनाने की अवशकता पड़ती है क्योंकि अगर आप भगती से भगताई की तरफ आ जाते हैं तब भी गुरू बनाने की अवशकता बहुत अधिक पड़ती है अधिक नहीं अनिवारिया होती है इस बात का विशेश जाना आप लोगों को रखना होगा तो पहली तो बात ये हो गई कि दोनों परकार से पूजा अगर चलती है तो क्या अनिवारिया होगा लेकिन आप बात आती है कि चलो आप मां कहले की पूजा कर रहे हैं मां लेजी आपके गुरु हैं या नहीं भी हैं आपने पुझा के बारे में आपको पता है या फिर आप पहले किसी गुरु के सिश्चा रहे चुके हैं या अभी हैं कैसे भी आप मां कहले की पुझा कर रहे हैं लेकिन आप उन्हें जागरित कैसे कर सकते हैं सबसे पहले आप आप लोगों को हर शनिवार मा के मंदिर जरूर जाना चाहिए क्योंकि जब आप मा के मंदिर हर शनिवार जाते हैं तब ही माँ आपके घर में प्रवेश करती है इस बात को विशेश द्यान आपको रखना होगा क्योंकि अगर आप लोगों को अंटाल आता है कि मैं मा के मंदि कल चला जाओंगा या परसों चला जाओंगा आज नहीं हो पाएगा तो ऐसे में आपका विश्वास कमजूर होता है और विश्वास कमजूर होने पर मा की करीपा भी आप से दूर हटना चुरू हो जाती है क्योंकि आप तो मा को हमेशा बुलाना चागते हो अपने गर पे लेकिन अगर आप एक दिन भी एक वीक में एक दिन भी आप मा के मंदिर नहीं जा पाते हो तो ऐसे में आपकी पूजा सवीकार नहीं हो पाएगी दूसरी बात आप लोगों को वह भोग जरूर देना चाहिए जो आपके घरों में पहले से ही मा काली को दिया जाता है और अगर आपके घरों में पहले से ही भोग नहीं दिया जाता तो आप लोग अपनी इच्छा अनुसार सात्विक भोग दे सकते हैं आप लड़ो वर्फी या फिर कोई भी दूत्रे बना पक्वान दे सकते हैं आप अलवे का भोग दे सकते हैं आप बताशे का भोग दे सकते हैं आप लोंग का भोग दे सकते हैं जो भी भोग आप देना चाहते हैं वैं भोग आप दे सकते हैं लेकिन एक बात का विशेश द्य आप अगनी बना सकते हैं आप उपले की आग ले सकते हैं और घी से उस अगनी को प्रजलित करने के बाद आप उसके अंदर भोग लगा सकते हैं आपको शनी बार के दिन माकाली का बोग जरूर लगाना है आप किसी भी एक समय लगा सकते हैं सुबह लगाएं या शाम को लगाएं तो ऐसा करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और जो माकाली के वक्त हैं उन्हें माके नाम से हलवा जरूर देना होगा साथ ही आप मिठाई भी दे सकते हैं चाहें तो आप सफेद फूल भी मा को दे सकते हैं साथ ही बात आती है कि और क्या कर सकते हैं तो आप लोगों को मंदिर में साफ सपाई रखना बड़ा ही अनेवारिया है जब भी माकाली क्या पूजा कर रहे हैं आप मंदिर की साफ सफ़ाई रखनी होगी, अपने शरीर की साफ सफ़ाई रखनी होगी, किसी के लिए वे आपके मन में गरेना नहीं होने चाहिए, आप लोगों को समच बस्तर धारन करके ही रहना चाहिए, आप लोगों को अपने आसपा साफ सफ़ाई का बहुत विशेश द पिर आप Internet से कोई भी मंतरा मत उठाए हम आपको बार बार बोल रहे हैं क्योंकि या तो आपको किसी ने मंतरा दिया हो बोल कर दिया हो या फिर आपको बताया हो तब ही आप कोई मंतरा कांद था शब만 करें'' यानि कि आप किसी सादक के सनीध्य में रहकर उनका जब करें अगर किसी सादक ने दिया है या फिर आपके गुरू ने दिया है या फिर आपके मन में पहले से ही वह मंतर आता है यानि कि सौपन में भी माकाली आपको मंतरा दे जाती हैं तो ऐसे में कुछ सौपन के द्वारा दिया गया मंतर, आप बेज मंतरा का जब कर सकते हैं, आप काली चारीसा भी पड़ सकते हैं, या फिर आप लोगों को केवल नाम जब ही करना है, केवल माता काली का नाम ही आप लोगों को लेना है, उसी नाम जब से शक्तियां आपके आसपास जागरित हो जाती हैं, बंधी श मा काली की पूजा आप लोग ब्रह्म मूर्ता के समय ही करें जो ब्रह्म मूर्ता के समय है वो सुबह साड़े तीन से साड़े पांच के बीच में होता है और आप लोगों को कोशिश करने है कि आप सुबह चार बजे मा काली की पूजा करें उनके नाम से दीपक जलाएं धूप परचना करें उनका भोग दें और मंत्रा जब के लिए बैठ जाएं जैसे जैसे मंत्रा जब की संक्या बढ़ती है वैसे वैसे आपके शरीड का तपोबल बढ़ता है उस मंत्रा से आपके आसपास के वातावर्ण में उर्जा पैदा होती है और वही उर्जा आपके लिए कार समझा रहती है वेफार में समझा रहती है आपके साथ में कोई समझा हो जाती है फिर पूजा में ही वीगन आने शुरू हो जाते हैं आपकी पूजा सफल नहीं हो रही है तो आप हमसे बात कर सकते हैं बात करने के लिए वर्चेफ नंबर आपको शक्रीन के ओपर दिया हुआ ह आप उस वर्सेप पर अपनी समस्षा को बता सकते हैं आपने समस्षा कर समधान तुरंट जान सकते हैं